हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का Awadh Academy में स्वागत है। आज हम आपको gk gs की कड़ी में तीसरा भाग लेकर आए हैं, जिसमें आपके लिए इतिहास, भूगोल और अन्य महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो कि आपकी RRB NTPC CBT two, group D, लेखपाल, एसएससी सीएचएस और सीजीएल जैसे एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ये ऐसे प्रश्न हैं जो बार-बार आपके एग्जाम में आते रहते हैं। चलिए हम आपको अपने सेशन की तरफ लेकर चलते हैं और ये आपकी स्क्रीन पर हमारा पहला क्वेश्चन रहा, सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले अरब सेना के सेनापति का नाम क्या है? ऑप्शन एक अल हजाज, दो Alauddin Khilji, C Qutubuddin Aibak, D Mohammad bin Qasim. जल्दी बताइए आप लोग क्या नाम है? जी बहुत अच्छे, बताएं। जी हाँ, ऑप्शन फोर मोहम्मद बिन कासिम। सिंध पर विजय करने वाला अरब सेना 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 का सेनापति कौन था? मोहम्मद बिन कासिम था। जी हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। सांची का महान स्तूप, सांची का महान स्तूप है कहाँ पर है? एक उत्तर प्रदेश में, बी कर्नाटक में, दो तीन मध्य प्रदेश में और चार बिहार में। बताइए। जी बिल्कुल बिल्कुल सही, मध्य प्रदेश में। नंबर तीन हो जाएगा आपका, मध्य प्रदेश में सांची का स्तूप है। ठीक है, या मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। ठीक, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलिफेंटा की गुफाएं डॉट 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 में हैं। नंबर एक महाराष्ट्र में, दो जम्मू कश्मीर में, तीन राजस्थान में, चार केरल में। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए अपना, क्या होगा यहाँ पर? बिल्कुल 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 लग रहा है आप लोग पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छे। महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में एलिफेंटा की गुफाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में खजुराहो के स्मारकों में किस धर्म या धर्मों के मंदिर हैं? मध्य प्रदेश के खजुराहो में जो स्मारक बने हुए हैं उसमें किस धर्म के मंदिर हैं? नंबर एक केवल हिंदू, नंबर दो केवल जैन, नंबर तीन केवल हिंदू तथा जैन दोनों, और नंबर चार ना ही हिंदू और ना ही जैन। जल्दी जल्दी अपने उत्तर दीजिए आप लोग। वेरी गुड। जी हाँ, हिंदू तथा जैन दोनों धर्मों के मंदिर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने 616 सीई में हर्षवर्धन को हराया था? 600 सॉरी निम्नलिखित में से किसने 618 सीई में हर्षवर्धन को हराया था? जी हाँ, ऑप्शन ए है, एक है पुलकेशिन द्वितीय, ऑप्शन दो चंद्रगुप्त प्रथम, ऑप्शन तीन सिकंदर और ऑप्शन चार पुष्यमित्र शुंग। जल्दी जल्दी अपने उत्तर दीजिए।
जी बिल्कुल बिल्कुल जल्दी क्विक। बिल्कुल हाँ, पुलकेशिन द्वितीय ने जो है हर्षवर्धन को हराया था। और हर्षवर्धन के शासन काल में कौन सा विदेशी यात्री भारत आया था? बिल्कुल ह्वेनसांग। ह्वेनसांग जो है, ह्वेनसांग जो है हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। जी बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्षवर्धन की आरंभिक राजधानी क्या थी? हर्षवर्धन की आरंभिक राजधानी नंबर एक प्रयाग, नंबर दो थानेश्वर, नंबर तीन कन्नौज और नंबर चार मथुरा। जल्दी जल्दी बताएं क्या थी? जी हाँ, हर्षवर्धन की प्रारंभ आरंभिक राजधानी जो थी वो थानेश्वर थी। गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, संस्कृत नाटक नागानंद की रचना किसके द्वारा की गई थी? जी हाँ, नागानंद की रचना किसके द्वारा की गई थी? नंबर एक प्रभाकर वर्धन, नंबर दो चंद्रगुप्त द्वितीय, नंबर तीन हर्षवर्धन और नंबर चार बिंदुसार। जल्दी जल्दी बताइए। जी बिल्कुल सही, हर्षवर्धन के द्वारा नागानंद की रचना हर्षवर्धन के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना डॉट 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 ने की थी। नंबर वन बिंबिसार, नंबर दो अशोक, नंबर तीन चंद्रगुप्त प्रथम और नंबर चार धर्मपाल। जल्दी जल्दी बताइए भाई। बहुत अच्छे बहुत अच्छे, लग रहा है इतिहास आप लोग पढ़ रहे हो, बहुत अच्छे, गुड। धर्मपाल द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना डॉट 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 किसके द्वारा की गई थी? धर्मपाल के द्वारा की गई थी। बिल्कुल यही क्वेश्चन अभी रिपीट हो गया। चलिए अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम। जी हाँ, ये रहा आपकी स्क्रीन पर हमारा अगला क्वेश्चन। जी हाँ, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। श्रृंगेरी, बद्रीनाथ, द्वारिका और पुरी में चार मठ स्थापित किए गए हैं, किसके द्वारा ये स्थापित किए गए हैं? ऑप्शन एक रामानुज द्वारा, दो अशोक द्वारा, सी आदि शंकराचार्य द्वारा, डी माधव विद्याशरण विद्या विद्यारण्य द्वारा। जी बताएं। बिल्कुल बिल्कुल अपने उत्तर दीजिए जल्दी जल्दी। जी हाँ, आदि शंकराचार्य द्वारा जो है इन चारों मठों की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुस्लिम शासक ने जजिया ब्राह्मणों से भी वसूल किया था? वह मुसल मुसल मुस्लिम शासक कौन था जो जजिया कर को ब्राह्मणों से भी वसूला करता था? ऑप्शन ए बलबन, दो फिरोज तुगलक, नंबर तीन अलाउद्दीन खिलजी और नंबर चार सिकंदर लोदी। जी बिल्कुल जल्दी जल्दी दीजिए अपने उत्तर। जी बिल्कुल, ऑप्शन बी फिरोज तुगलक। फिरोज तुगलक जो था वो जजिया कर ब्राह्मणों से भी वसूला करता था। नेक्स्ट, सात सौ अड़तीस ईस्वी में अरबों को पराजित किसने किया था? सात सौ अड़तीस ईस्वी में अरब किसके द्वारा पराजित हुए थे? नंबर वन प्रतिहारों द्वारा, नंबर दो राष्ट्रकूटों द्वारा, नंबर तीन पालों द्वारा और नंबर चार चालुक्यों द्वारा। जी जल्दी बताएं। बिल्कुल सही, प्रतिहारों द्वारा जो है पर अरब को पराजित किया गया था। ऑप्शन ए हो जाएगा आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, पाल राजवंश का संस्थापक कौन था? अर्थात पाल वंश का संस्थापक कौन था? नंबर वन धर्मपाल, नंबर दो गोपाल, नंबर तीन महिपाल और नंबर चार रामपाल। जी बिल्कुल सही, गोपाल। पाल वंश का संस्थापक गोपाल था। नंबर दो गोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोका कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? जी हाँ, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? जल्दी जल्दी बताएं। अनंतवर्मन चोडगंगा देव ने, कपिल देव राउतरे ने, पुरुषोत्तम देव ने और नरसिंह देव प्रथम ने। जी जल्दी जल्दी बताइए। वेरी गुड, बिल्कुल सही, नरसिंह देव प्रथम ने कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, भारत में भारतीय जहाज रानी निगम की स्थापना कब हुई थी? भारत में भारतीय जहाज रानी निगम की स्थापना कब हुई थी? नंबर वन एक अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को, नंबर दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन को, नंबर तीन अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ को और नंबर चार अक्टूबर उन्नीस सौ पैंसठ को। जल्दी जल्दी बताएं। जी हाँ, आपका इसमें हो जाएगा तीसरा ऑप्शन, अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ को। उन्नीस सौ इकसठ में भारतीय जहाज रानी निगम की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रतिहार राजा ने प्रमाण की उपाधि धारण की थी? वह कौन सा प्रतिहार राजा था जिसने प्रमाण की उपाधि धारण की थी? नंबर वन मिहिर भोज, नंबर दो वत्सराज, नंबर तीन राजभोज और नंबर चार नागभट्ट द्वितीय। जल्दी जल्दी बताएं। जी बिल्कुल बिल्कुल सही जा रहे हैं आप लोग, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। जी हाँ, मिहिर भोज, मिहिर भोज प्रतिहार राजा था जो प्रमाण की उपाधि धारण किया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, खजुराहो मंदिर डॉट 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 राज्य में स्थित है। बताइए खजुराहो मंदिर किस राज्य में स्थित है? नंबर एक उत्तर प्रदेश, दो मध्य प्रदेश, तीन आंध्र प्रदेश, चार उत्तराखंड। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। जी हाँ बिल्कुल, खजुराहो का मंदिर आपका मध्य प्रदेश एमपी में स्थित है। एमपी को भारत का दिल भी कहा जाता है। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस शहर को अशोक का शिलालेख नहीं है? वह कौन सा शहर है जिसमें अशोक का शिलालेख नहीं पाया गया है? Option A Girnar, option B Kandahar, option C Topra, option D Pataliputra. जल्दी जल्दी बताएं, जल्दी जल्दी। वह कौन सा शहर है जहां पर अशोक का शिलालेख नहीं प्राप्त हुआ है? बिल्कुल सही, पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र में अशोक के शिलालेख नहीं प्राप्त हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम। ये आपकी स्क्रीन पर रहा आपका अगला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किस प्रतिहार शासक ने वर्तमान में भोपाल शहर बनाया था? भोपाल शहर का निर्माण स्थापना किस शासक ने की थी? ऑप्शन एक है विजय सेन, दो है मिहिर भोज, नंबर तीन है राज्यपाल और नंबर चार है महेंद्र भोज। किस शासक द्वारा किया गया था? जल्दी जल्दी बताइए। जी हाँ, मिहिर भोज। मिहिर भोज द्वारा प्रतिहार प्रतिहार शासक मिहिर भोज द्वारा भोपाल शहर की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे पहले तोमर राजपूत के डॉट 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 सबसे पहले तोमर राजपूतों के काल में राजधानी बनी थी। तोमर राजपूतों के काल में कोई किसको राजधानी सबसे पहले बनाया गया था? Option A Delhi, B Pataliputra, C Kolkata और डी तक्षशिला। जल्दी जल्दी बताएं किसको बनाया गया था? जी हाँ, दिल्ली को। दिल्ली को राजधानी बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह की मृत्यु एक दुर्घटना के परिणाम स्वरूप हुई थी। यह दुर्घटना है नंबर एक हाथी के बिगड़ जाने के कारण, तीर लग जाने के कारण हुई थी, बारूद में आग लग जाने के कारण हुई थी, बंदूक का घोड़ा गलत दब जाने के कारण हुई थी। किस दुर्घट किसके कारण यह दुर्घटना हुई थी बताइए जल्दी जल्दी। बिल्कुल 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 सही जा रहे हो आप लोग, बहुत अच्छे। तीर लग जाने के कारण शेरशाह की मृत्यु हुई थी। ओके ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीक्षा नाम की रानी ने भारत के किस भाग पर 980 से 1003 ईस्वी तक शासन किया था? Option A Awadh, option B Sindh, option C Kashmir, option D Bengal. जल्दी जल्दी बताइए आप लोग। ऑप्शन सी कश्मीर, कश्मीर से संबंधित है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में है? वह भारत का वह कौन सा राज्य है जहां पर नालंदा विश्वविद्यालय स्थित है? नंबर एक असम, दो उत्तर प्रदेश, तीन मध्य प्रदेश और नंबर चार बिहार। जल्दी बताएं। वेरी गुड, जी हाँ बिहार। बिहार में जो है नालंदा विश्वविद्यालय स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Hiuen Tsang किसके शासनकाल में भारत आया था? जी हाँ, इसके पहले भी हम आप लोगों को बता चुके हैं। बता दीजिए ह्वेन सॉन्ग किसके शासनकाल में भारत आया था? नंबर वन रामपाल, नंबर दो हर्षवर्धन, नंबर तीन चोल और नंबर चार समुद्रगुप्त। जल्दी जल्दी बताएं। जी बिल्कुल सही, हर्षवर्धन के शासनकाल में ह्वेन सांग भारत आया था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा व्यक्ति था जो एक महान खगोल शास्त्री और गणितज्ञ था? Option A Bhanugupta, option B Banabhatta, option C Aryabhata व बाराहमिहिर और ऑप्शन डी बाराहमिहिर व सुश्रुत। जल्दी बताएं। जी बिल्कुल सही, आर्यभट्ट व वराहमिहिर जो थे, ऑप्शन सी आपका हो जाएगा। ये दोनों जो थे खगोल शास्त्री और गणितज्ञ थे। आर्यभट्ट आर्यभट्ट आपके खगोल शास्त्री थे और वराहमिहिर जो थे गणितज्ञ थे। इसी के साथ आपका ये वीडियो समाप्त हुआ। अगर आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन नोटिफिकेशन का बेल आइकन बटन दबा दें, जिससे आपको हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद।